नमस्ते दोस्तों, आप सभी का मेरे channel happy gardening with Chhaya में बहुत बहुत स्वागत है। बगीचे में आज बहुत प्यारे प्यारे फूल खिले हैं। देखो ना, गेंदा कितना अच्छे लग रहा है। और ये मेरा Vegetable Garden है तो यहाँ भी बहुत सारे फसल अभी तैयार है हार्वेस्टिंग के लिए। टमाटर पक गए, बैंगन बड़े हो गए। तो आज मैं इनकी हार्वेस्टिंग करूँगी, हार्वेस्टिंग पे वीडियो बना रही हूँ। उससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकॉन भी दबाना है। आज ये सारे लाल लाल टमाटर हम निकाल देंगे। मेरी सारी सब्जियाँ पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। इसमें मैंने कोई भी केमिकल खाद भी नहीं डाली, कोई पेस्टिसाइड भी केमिकल नहीं यूज़ किया। जब हम organicgardening करते हैं तो फसल थोड़ी कम मिलती है, लेकिन वो विष मुक्त मिलता है हमें समय, हमें सब। बाज़ार में अभी बहुत सारी सब्जियां आती है तो उसमें बहुत सारे पेस्टिसाइड्स, बहुत सारे केमिकल्स यूज़ होते हैं। इसलिए हर एक को घर पे थोड़ी-थोड़ी सब्जियां उगानी चाहिए, जिनके पास जगह है ऐसे लोगों को तो ज़रूर उगानी चाहिए। और थोड़े से लाल होने लगते हैं टमाटर तभी हम निकालेंगे, तो अगले फल जल्दी तैयार होते हैं। ज़्यादा दिन हम पेड़ पे नहीं र-, रख, रहने देंगे उन्हें। ये बैंगन की वैरायटी देसी वैरायटी है, बहुत कांटे हैं उसमें, बहुत ध्यान से उन्हें निकालना पड़ता है, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा है इनका। सब्जियों के लिए पूरे दिन की धूप मिले तो बहुत अच्छी हमें फसल मिलती है। धूप से वो पौधे अपना खाना अच्छी तरह से बना पाते हैं और हमें बहुत सारे फल भी देते हैं। ये पुदीना भी बहुत बढ़ गया है। और पुदीना का एक बात आप ध्यान रखेंगे पुदीने के बारे में, जितना आप उसे काटेंगे उतना वो ज़्यादा घना होता जाएगा, उसमें ज़्यादा पत्ते आएंगे।
आप अगर नए नए गार्डनिंग शुरू की है तो पुदीना आपके लिए बहुत इजी है पुदीना ग्रो करना। जब बाज़ार से आप पुदीना ला लाते हो तो उसके पत्ते निकाल के उसे आप पानी में रखेंगे तो उसे जल्दी जड़ें आ जाती है तो हम मिट्टी में लगा सकते हैं आप वो। ये करी पत्ते का लीव करी लीव्स का पत, पेड़ है तो इसकी मैंने प्रूनिंग की थी, एक महीना हो गया। सर्दियों में बहुत ख़राब हो गया था पौधा, अभी एकदम फ्रेश पत्ते आ गए उस पर। और ये लाल भाजी, ये लाल भाजी करके मैंने सीड्स लिए थे ऑनलाइन, लेकिन इनका उतना लाल कलर नहीं आया इसमें, पता नहीं थोड़ा अलग सीड आया या टेम्परेचर की वजह से हो गया है, लेकिन भाजी बहुत अच्छी आ गई है। अभी पालक भी है, लेकिन पालक मैंने पिछले हफ्ते ही बहुत सारे पत्ते पालक के निकाली है भाजी, तो आज मैं पालक नहीं निकालूंगी। एक करेले की बेल भी लगाई है मैंने, ये सफ़ेद करेला है, ये अभी तैयार नहीं है पूरी तरह से। इतनी सब्जियां तो मिल गई आज। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.